हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. आज हम लोग पढ़ेंगे बीए पार्ट वन सेमेस्टर टू का सैन्य व्यवस्था, सब्जेक्ट सैन्य व्यवस्था। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, उम्मीद करते हैं आप लोग देखेंगे अच्छे से। देखिए बीए पार्ट वन सेमेस्टर टू का, बीए पार्ट वन सेमेस्टर टू का सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है? सैन्य व्यवस्था। ठीक है, बीए पार्ट वन सेमेस्टर टू का सैन्य व्यवस्था पढ़ेंगे हम लोग। प्रश्न नंबर फाइव, प्रश्न नंबर फाइव क्या कह रहा है देखिए यहाँ समझिए। प्रश्न नंबर फाइव, कौटिल्य द्वारा वर्णित अंतर्राष्ट्रीय या अंतर्राज्यीय संबंधों के साधनों की विवेचना कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय या अंतर्राज्यीय, अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल और अंतर्राज्यीय अपने राज्य के अंदर ही, इसकी हम लोग को कौटिल्य द्वारा जो है उनके संबंध क्या हैं, उनके रिलेशनशिप क्या हैं, उनको हमको विवेचना करना है, स्पष्टीकरण करना है, समझाना है। और उत्तर उसका देखिए आगे जो है उत्तर, ठीक है, उत्तर देखिए यहाँ, प्राचीन काल से लेकर आज तक अपने हितों के संघर्ष के लिए और पड़ोसी देशों से संबंधों का निर्धारण विदेश नीति के द्वारा किया जाता रहा है। विदेश नीति, विदेश नीति बहुत मायने रखती है कोई भी देश के लिए। विदेश नीति के बिना बिना हम लोग कुछ कर ही नहीं सकते। ट्रेड हो या इंटरनेशनल मीटिंग हो या कोई भी डेवलप हो, तो हम लोग बिना विकास, विकास के कोई भी देश आगे बढ़ नहीं सकता। तो विदेश नीति बहुत मायने रखती है, विदेश नीति महत्वपूर्ण है, इसलिए हम लोग विदेश नीति का उपयोग करते हैं। इस संघर्ष में समान हित वाले, समान हित वाले व्यक्ति समुदाय अपने से भिन्न स्वार्थ वाले व्यक्ति समुदाय से टकराते हैं। समान हित वाले समान व्यक्ति, कौटिल्य क्या कर रहे हैं देखिए यहाँ, समान हित वाले और स्वार्थ व्यक्ति वाले समुदाय आपस में क्या करते हैं, टकराते हैं। दो देश का आपस में टकराव होता है और दो देश का आपस में जो डेवलपिंग होती है वो एक दूसरे से क्या करते हैं, होड़ होता है कि हम आगे निकल जाएं, हम आगे निकल जाएं। अपने हितों को अधिक, अपने हित में जो है अधिक मात्रा में सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। अपना हित जो है ज़्यादा कैसे हो, अपना हित को है अच्छा कैसे हो, उसको सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। लेकिन यह विरोध अंतिम नहीं होता है, यह विरोध अंतिम नहीं होता क्योंकि किसी न किसी, किसी न किसी समझौते की संभावना सदैव विद्यमान रहती है, जो इस प्रकार के संघर्षों का निराकरण करती है। इस प्रकार के संघर्षों का क्या करती है, निराकरण करती है। कोई भी राष्ट्र दूसरे देशों से संबंध स्थापित किए बिना अपना सर्वांगीण विकास नहीं कर सकता। ये तो कंपलसरी है। कोई भी राष्ट्र, कोई भी देश दूसरे से जब तक कांटेक्ट नहीं रखेगा तब तक उसका कोई विकास नहीं होगा। अकेले वो कोई भी देश चाहेगा कि हम विकास के पथ पर प्रदर्शक हों, कितना भी डेवलप हो वो देश, वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, तो वो विकास नहीं कर पाएगा, वो विकास नहीं कर पाएगा, वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, विकास नहीं कर पाएगा कोई भी देश हो, ठीक है। तो उसको कनेक्ट रखना पड़ेगा एक दूसरे से, विकास नहीं कर सकता। प्रत्येक राष्ट्र एक दूसरे के साथ परस्पर राजनैतिक, व्यापारिक, सांस्कृतिक तथा सैनिक संबंध आवश्यकता अनुसार स्थापित करते हैं, ठीक है, और समय समय पर उसमें परिवर्तन भी करते रहते हैं। इस तरह विदेशों से संबंध स्थापित करने के लिए विदेश नीति का निर्धारण करना पड़ता है। विदेशों से संबंध स्थापित करने के लिए विदेश नीति, विदेश नीति के रिलेशनशिप, विदेश नीति के पड़ोसी देशों से, पड़ोसी राज्य कंट्री से जो है उसका संबंध स्थापित करना पड़ता है, उसका संबंध बनाना पड़ता है, रिलेशन। उसके कार्यान्वयन के लिए राजदूतों की नियुक्ति करनी पड़ती है। उसके लिए जैसे इंडिया है, इंडिया के बहुत सारे राजदूत है एक अलग-अलग कंट्री में भरे हुए हैं, वहाँ के राजदूत हमारे कंट्री में भरे हुए हैं, उनको सारी सुविधाएं दी जाती हैं, वो सेटल हैं वहाँ पे, और वहाँ का माध्यम का यहाँ पे, यहाँ का माध्यम वहाँ पे पहुँचाते हैं, और हर एक देश अपनी अपनी बातें को अपने अपने तरीके से अपने अपने देश की बातें रखते हैं, ठीक है। इंडिया में ये हर देश के राजदूत हैं यहाँ पे, इंडोनेशिया हो, चाइना हो, पाकिस्तान हो, हर देश के राजदूत यहाँ पे स्थित हैं। तो अपनी अपनी देश की बातें यहाँ रखते हैं, उन्हीं राजदूतों के द्वारा है जो है नियुक्ति, अपने राजदूतों की नियुक्ति करनी पड़ती है। यह कार्य पराकाष्ठ विभाग का, पराकर्ष विभाग का गठन उसके द्वारा संपन्न किया जाता है। समानांतर राज्यों के बीच उत्पन्न विवादों का, राज्यों के बीच उत्पन्न विवादों का जो है निपटारा भी किया जाता है। राज्यों के उत्पन्न विवादों का क्या किया जाता है, निपटारा भी किया जाता है। राज्यों के विवादों का उपयुक्त निपटारा उप तरीके से अपनाकर किए जाते हैं, परंतु अपरिहार्य कारणों में ही, अपरिहार्य कारणों में ही क्या होता है, अपरिहार्य कारणों में ही बाध्यकारी तथा युद्ध या संघर्ष का सहारा लेना पड़ता रह रहा है। बाध्यकारी या युद्ध या संघर्ष का सहारा लेना पड़ता रह रहा है, ठीक है। आचार्य कौटिल्य ने इस तथ्य पर विशेष ध्यान दिया कि भारत एक विशाल देश होने के कारण अनेक छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त है। अनेक विशाल देश है भारत, बहुत बड़ा देश है, है ना, जानते हैं आप लोग। और परंतु इसके पश्चात भी वह स्मॉल स्मॉल स्टेट में, छोटे छोटे राज्यों में विभक्त है, ठीक है। इन राज्यों के मध्य युद्ध और मैत्री एक अनिवार्य प्रक्रिया है, ठीक है। भारत में अंतर्राज्यीय संबंधों के अंदर विदेश नीति, राजदूत नियुक्ति करने की प्रथा तथा शत्रु राज्य के कार्यकलाप।
को जानने के लिए चरों के प्रयोग को प्रयोग का विकास हुआ है। चरों, गुप्तचर, ठीक है, कि विकास हुआ है। कौटिल्य ने युद्ध संचालन हेतु पराकाष्ठ विभाग की स्थापना की है। युद्ध संचालन हेतु किसकी विभाग की स्थापना की है? पराकाष्ठ विभाग की स्थापना। अपने अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने अंतर्राज्यीय संबंधों पर खुलकर प्रकाश डाला। कौटिल्य ने अपने अंतर्राज्यीय संबंधों पर खुलकर प्रकाश डाला तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की स्थापना के लिए संधि, विग्रह, आसन, यान, संश्रय, दैवी भाव की नीति अपनाने की बात कही है। ठीक है, कोई भी राज्य अपने तथा शत्रु के बलाबल की तुलना करते हुए इनमें से जिस प्रकार के संबंध स्थापित करना चाहता है उसी को अपनाता है, उसी को अपनाता है। ओके, कौटिल्य के अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने के लिए उसके राज्य मंडल की प्रवृत्तियों के सिद्धांतों को समझना आवश्यक है, जिसे कौटिल्य के मंडल सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखिए आगे क्या कह रहा है। कौटिल्य ने चार मुख्य श्रेणियों में बांटा है। कौटिल्य ने चार मुख्य श्रेणियों में क्या बांटा है? देखिए यहाँ, कौटिल्य ने चार मुख्य श्रेणियों में बांटा है, मित्र, शत्रु, मध्यम और उदासीन। मित्र, शत्रु, मध्यम और उदासीन। ठीक है, कौटिल्य ने मित्र और शत्रु राज्यों को तीन प्रकार का बताया है। मित्र और शत्रु राज्यों को थ्री टाइप्स में डिवाइडेड किया है। ठीक है, प्रकृति मित्र, प्रकृति शत्रु, सहज मित्र तथा सहज शत्रु। ठीक है, तथा कृत्रिम मित्र, कृत्रिम शत्रु। विजयी विषु तथा उसकी सीमा से लगा हुआ राज्य मध्यम राज कहलाता है। विजयी गिसु, विजयी गिसु तथा उसकी सीमा से लगा हुआ राज्य मध्यम राज्य कहलाता है। वह मुख्यतः इतना शक्तिशाली होता है कि वह राज्य अभिलाषी राजा, राज्य अभिलाषी राजा तथा उसके शत्रु दोनों का एक साथ पृथक पृथक सहायता करने की निग्रह शक्ति प्रदान करता है, रखता है। इसी शक्ति के बल पर वह दोनों समझौता करने की क्षमता रखते हैं। ठीक है, उदासीन तथा उदासीन तथा तटस्थ राज्य विजयी तथा उसके शत्रु राज्यों की सीमा दूर स्थित रखता है। कौटिल्य के कौटिल्य के अनुसार उदासीन राज्य को पर्याप्त शक्तिशाली होना चाहिए। उदासीन राज्य को क्या होना चाहिए? पर्याप्त शक्तिशाली होना चाहिए। आवश्यकता पड़ने पर वह आवश्यकता पड़ने पर वह विजयीगिसु शत्रु तथा मध्यम तीनों के ऊपर एक साथ पृथक पृथक अनुग्रह निग्रह करने की क्षमता रख सके, पृथक पृथक निग्रह करने की क्षमता रख सके। राज्य का मूल उसकी कथ्य तथा आंतरिक समृद्धि उसकी नीति पर निर्भर करती है। कौटिल्य का षणगुण मंत्र सिक्स फोल्ड पॉलिसी निम्न प्रकार से है। संधि, विग्रह, आसन, यान, संश्रय, दैवी भाव। संधि, विग्रह, आसन, यान, संश्रय और दैवी भाव। ठीक है, संधि क्या है? देखिए यहाँ संधि किसको बोलते हैं? संधि दो राजाओं का किन्हीं शर्तों पर समझौता हो जाना संधि कहलाता है। दो राजाओं का जो है परस्पर किसी भी समझौते को जो है उसको संधि हम लोग वर्णन करते हैं, उसको संधि बोल देते हैं, ठीक है। विग्रह क्या है? शत्रु पर कोई उपकार करना विग्रह कहलाता है। शत्रु पर कोई, जैसे शत्रु जो है पराजित हो गया, उसको हम मारे नहीं और उसको छोड़ दिए, तो उस पर उपकार ही ना किए जी हम, तो उस पर उपकार कर देना ही विग्रह कहलाता है, ठीक है। उस पर उपकार कर देना विग्रह कहलाता है। थर्ड नंबर पॉइंट क्या कहता है? आसन। आसन क्या है? संधि आदि का प्रयोग ना करके उसकी उपेक्षा कर देना आसन कहलाता है, ठीक है। यान, यान क्या है? शक्ति आदि का अत्यधिक हो जाना ही यान का होने से अर्थात आक्रमण कर देना यान कहलाता है, ठीक है। संश्रय, संश्रय क्या है? दूसरे शक्तिमान, शक्तिमान राजा के सामने अपनी स्त्री पुत्र आत्म सर्वस्व अर्पण कर देना संश्रय कहलाता है। अपनी शक्ति का प्रदर्शन न करके अपने सरेंडर कर देना दूसरे राजा के समीप, वह क्या कहलाता है? संश्रय कहलाता है। द्वैधी भाव क्या है? संधि और विग्रह दोनों का उपयोग करना द्वैधी भाव कहलाता है। संधि और विग्रह, संधि बताया भी, विग्रह भी बताया आपको, दोनों का उपयोग करना द्वैधी भाव कहलाता है। दोनों का उपयोग करना द्वैधी भाव, अर्थात आवश्यकता कर हो तो संधि कर लो, तथा जरूरत पड़ने पर विग्रह कर लो। आवश्यकता पड़ने पर संधि कर लो, जरूरत पड़ने पर विग्रह कर लो, ठीक है। ये तो मनुष्य का नियम ही है। परराष्ट्र अनुपालन का उपाय, परराष्ट्र अनुपालन का उपाय क्या है? षड्गुण रूपी सिद्धांतों के आधार पर परराष्ट्र नीति को जो है व्यवहारिता करने हेतु निम्नलिखित चार उपायों में प्रयोग में लाया जाता है, जिसे साम, दाम, दंड और भेद कहा गया है। साम, दाम, दंड और भेद कहा गया है। साम क्या है? साम देखिए क्या, समझा बुझाकर बातचीत करके अपनी इच्छा पूर्ति व उद्देश्य को सफल बनाने के लिए किए गए उपाय साम की श्रेणी में आते हैं। समझा बुझाकर सुलझा लेना उसको साम की श्रेणी में। दाम क्या है? जब एक राजा दूसरे के राजा को आर्थिक, राजनीतिक व सैनिक प्रलोभन देकर संबंध बनाता है तो इस उपाय को दाम की संज्ञा दी जाती है, मतलब नगद राशि जो है उसकी संज्ञा दी गई है। आगे देखिए यहाँ साम, दाम, दंड और भेद, भेद जो है उसकी भी परिकल्पना यहाँ पे की गई है। भेद देखिए यहाँ भेद, भेद कूटनीति का सहारा लेकर फूट डालने का प्रयास किया जाता है। शत्रु राज्य के संबंध समाप्त करना तथा दूसरे राष्ट्रों से ऐसा ही करने के लिए कहना जिससे वह अकेला पड़ जाए, जिससे वह अकेला पड़ जाए। कौटिल्य का मानना है कि निर्बल राजा को समझा बुझाकर, कौटिल्य का अर्थशास्त्र विष्णुगुप्त समझा बुझाकर साम द्वारा अथवा कुछ सहायता देकर दाम द्वारा अपने वश में करना चाहिए। कौटिल्य का, विष्णुगुप्त का ये है कि कोई राजा को समझा कर और नहीं तो फिर दाम देकर, नगद राशि देकर, कैश अपने वश में कर लेना चाहिए किसी राजा को। सबल राजा के प्रति भेद का उपाय, जो राजा निर्बल ना हो, सबल हो, मजबूत हो, उसके प्रति भेद का उपाय करना चाहिए। दंड अंतिम विकल्प है। दंड क्या है? लड़ाई छिड़ जाना अंतिम विकल्प माना गया है। जब सारे साधन अनुपयोगी सिद्ध हो जाए तो दंड का उपयोग प्रयोग किया जाना चाहिए। सब निष्फल हो जाए तब जो है लड़ाई छिड़नी चाहिए, दंड का उसको उपयोग करना। राज्य एवं चर व्यवस्था, राज्य एवं चर व्यवस्था, युद्ध और शांति दोनों काल में अंतर्राज्यीय संबंधों के क्या है लिए कौटिल्य ने दूत तथा चर व्यवस्था पर प्रकाश अपने अर्थशास्त्र में डाला है। चर व्यवस्था, चर व्यवस्था क्या है भाई? अपने राज्य की आंतरिक व्यवस्था के लिए ही नहीं अपितु दूसरे राज्यों में भी विभिन्न वेशभूषा, विभिन्न वेशभूषा को चरों को रखा जाना चाहिए। विभिन्न वेशभूषा और चरों को क्या करना चाहिए? रखा जाना चाहिए। ये व्यापारी, शिक्षक, भिक्षु तथा धर्म प्रचारक आदि विविध रूपों में जो है, आदि विविध रूपों में अपनी भूमिका निभा सकते हैं। अपनी भूमिका क्या कर सकते हैं? निभा सकते हैं। ओके बच्चों, देखिए यहाँ गुप्तचर एवं राजदूत एवं चर व्यवस्था क्या बोलता है? राजदूत एवं चर व्यवस्था, युद्ध और शांति दोनों काल में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के लिए कौटिल्य जो है कि दूत तथा चर व्यवस्था पर प्रकाश अपने अर्थशास्त्र में डाला है। चर व्यवस्था अपने राज्य की आंतरिक व्यवस्था के लिए ही नहीं, अपने राज्य की आंतरिक व्यवस्था के लिए ही नहीं अपितु दूसरे राज्यों में भी विभिन्न वेशभूषा में चरों को रखा जाना चाहिए। विभिन्न वेशभूषा में क्या करना चाहिए? चरों को रखा जाना चाहिए। ये व्यापारी, शिक्षक, भिक्षु तथा धर्म प्रचारक आदि विविध रूपों में जो है अपनी भूमिका निभा सकते हैं। ये व्यापारी, शिक्षक, भिक्षु तथा धर्म प्रचारक आदि विविध रूपों में अपनी वेश, अपनी विविध रूपों में अपनी भूमिका निभा सकते हैं। ओके, दूत का कार्य राज्य में अपने राजा का प्रतिनिधि व संदेशवाहक का दूत को, दूत को कार्य राजा में अप, अपने राजा का प्रतिनिधि व संदेशवाहक का है। दूत को पूर्ण सावधानी बरतने का निर्देश आचार्य कौटिल्य ने दिया है। दूत को जो है हमेशा केयरफुली रहना चाहिए। जो राजा का दूत होता है वो हमेशा सावधान रहना चाहिए। उसको जो है सावधान रहने का जो है पूर्ण रूप जो है कौटिल्य ने, विष्णुगुप्त ने दिया। योग्यता के आधार पर दूतों को तीन भागों में विभक्त किया गया था, तीन श्रेणियों में बांटा गया था। कितने श्रेणियों में? तीन श्रेणियों में बांटा गया था। ओके, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ठीक है, निसृष्टार्थ परिमितार्थ शासन है। कौटिल्य का स्पष्ट निर्देश था, कौटिल्य का स्पष्ट निर्देश क्या था कि दूत अपने राज्य की दुर्बलताओं को किसी भी हाल में दूसरे राजा के समस्त न प्रकट करें, अपनी कमजोरी कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए। वही जो है यहाँ पे बता रहा है, दूसरे राजा के समक्ष प्रस्तुत न करें अपनी दुर्बलता, और जहां तक हो सके दूसरे की दुर्बलताओं की जानकारी लें, उसकी कमजोरी क्या है उसको पकड़ें, ठीक है। दूत को कुशल वक्ता, साहसी, निर्भीक और कूटनीतिज्ञ होना चाहिए। दूत जो है बहुत ही श्रेष्ठ होना चाहिए, कूटनीतिक होना चाहिए, श्रेष्ठ होना चाहिए, कुशल होना चाहिए, निपुण होना चाहिए। ओके, मद्यपान से बचना चाहिए, मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। विविध राज्यों के मध्य पारस्परिक संबंध जो है निरूपण करने के लिए राजा को राज्यमंडल सिद्धांत का समुचित ज्ञान होना चाहिए। राजा को जो है राजमंडल का समुचित ज्ञान होना चाहिए तथा षणगुण मंत्र तथा उनके उपायों का ज्ञान होना चाहिए। षणगुण मंत्र तथा उनके उपायों का क्या होना चाहिए, ज्ञान भी होना चाहिए। ओके बच्चों, is that clear? Next video में आप लोग को हम बताएंगे अगला question. Okay, thanks for watching, thanks Bareilly. Video अच्छा लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को हम अगला क्वेश्चन समझाएंगे। थैंक यू बच्चों।